कोविड महामारी से निपटने के लिए सभी लोगों को सहयोग करने की आवश्यकता है और बीमारी से निपटने के लिए कई तरह की बैठकों को भी राजनीतिक दल अब स्थगित कर रहे हैं, लेकिन प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के द्वारा कई जगहों पर एकत्रित करके, कई जगहों पर लोगों को इकट्ठा करके बीमारी को न्यौता दिया जा रहा है। ये बात पूर्व राष्ट्रीय महिला कांग्रेस अध्यक्ष एवं पूर्व विधायक हमीरपुर अनीता वर्मा ने कही। अनीता वर्मा ने कहा कि मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर को खुद तय करना है कि इस तरह बैठकों का आयोजन करके कोरोना दूर होगा या नहीं। अनीता वर्मा ने कहा कि महामारी के चलते आज के समय में बेरोजगारी बढ़ी है तो महंगाई भी चरम पर है। उन्होंने कहा कि डिपुओं में दालों व तेलों के दामों को बढ़ाने की बात कर रही है। उन्होंने कहा कि सरकार डिपुओं में दालों व तेलों के दामों को बढ़ाने की बात कर रही है, लेकिन इससे गरीबों की कमर टूट जाएगी। उन्होंने कहा कि सरकार को ऐसा नहीं करना चाहिए। वहीं टीकाकरण के लिए भी सरल प्रक्रिया अपनाने के लिए अनीता वर्मा ने प्रदेश सरकार से मांग की है।
आज कोरोना महामारी से हमें पूर्ण रूप से आज़ाद तो नहीं मिली है, लेकिन हमने इसकी काफ़ी रुकावट कर ली है। इसके कुछ कारण हैं, जैसे कि शादी ब्याह में कम लोगों की उपस्थिति और हमारी सामाजिक या हमारी राजनीतिक जो मीटिंगें हैं वो बंद करना, उससे लोग जो हैं वो इकट्ठे नहीं हो रहे हैं और इस महामारी से थोड़ा बचाव हो रहा है। लेकिन कुछ जो सरकार के मंत्री हैं और हमारे स्वयं सीएम, वो कोई ना कोई कार्यक्रम कर रहे हैं जिसमें एक भीड़ इकट्ठी हो रही है, जिससे ये कोरोना जो है फैलने के ज़्यादा आसार नज़र आ रहे हैं। तो मैं विनती करूंगी कि सरकार आपकी है, जो भी कार्य करेंगे उसका आपको ही श्रेय जाएगा, तो क्यों इतने लोगों को इकट्ठा कर कर उनको ये बीमारी भी दें आप और अपनी प्रशंसा करने की कोशिश करें। ये इससे आपको थोड़ा बचना होगा और लोगों को भी बचाना होगा। आज की तारीख में सेंटर की सरकार को महंगाई पर लगाम लगाने की बहुत ज़रूरत है। डीजल और तेल जिसकी कीमतें इतनी बढ़ रही हैं, उसको देखना बहुत आवश्यक है। उन कंपनियों को बताना कि आज इस कीमत को ना बढ़ाएं, क्योंकि आवागावी जो हमारे टेम्पोज की और दूसरी व्हीकल्स की हो रही है जिसमें सामान आता है, बेशक वो खाने पीने का है या दूसरी वस्तुएं, उनके दाम बहुत बढ़ रहे हैं। और आज इस महामारी के कारण लोगों की नौकरियां गई हैं, मजदूर बाहर निकलकर काम नहीं कर सक रहा है और कई कारण आज जो एक संपन्न परिवार था वो ऐसी व्यवस्था में आ गया है, वह महसूस कर रहा है कि वो आज इस महंगाई का मुकाबला नहीं कर सकते। तो इसमें सहयोग सरकार को देना है। डिपो में जैसे अगले महीने तेल और दालों के दाम बढ़ाए जाएंगे, उस पर ना बढ़ाए सरकार, क्योंकि यही डिपो हैं जो गरीबों को सेवा करते हैं और ख़ास करके जो बहुत गरीब हैं उनके लिए और अनाज देने की सरकार को पहल करनी चाहिए। आज विश्व भर में ये ज्ञात हुआ है कि टीकाकरण से इस महामारी पर काबू किया जा सकता है। माना कि आप पूरे तौर पर व्यस्त नहीं हो सकते इस टीकाकरण से और आपको कल को कोरोना हो सकता है, लेकिन एक भयंकर रूप जो ये महामारी लेती है उससे आप बच सकते हो। और आगे जो एक तीसरी लहर आ रही है, जो खास करके कह रहे हैं कि बच्चों पर उसका असर होगा, उसके ऊपर सरकार को आज ही विचार करना चाहिए, उसकी तैयारियां शुरू कर देनी चाहिए। महाराष्ट्र, जिसने सबसे ज़्यादा इस महामारी का कोप सहा है, उन्होंने अभी से ही तीसरी लहर की इतनी अच्छी प्रबंध कर दिए हैं। अस्पतालों में माओं के लिए भी बिस्तर लगाने शुरू किए हैं कि अगर बच्चा आएगा तो उसकी माँ भी उसके साथ वहाँ पे रह सकती है। और हम लोगों को भी जल्द से जल्द इसकी भी तैयारी कर कर पब्लिक और सरकार को इकट्ठे हो।